अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी प्यारी गुड़ियास, कैसी हैं आप सब? उम्मीद है सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, मज़े से होंगे। तो जनाब ये वीडियो है, आज हम कलर फिक्सर बनाने वाले हैं, जिसके बारे में बहुत ज़्यादा सवाल थे कि ये कैसे बनता है, हमसे बनता नहीं है, कलर नहीं आता, बहुत सा थे जिनका मैं जवाब दे चुकी थी आप लोगों को कमेंट में, लेकिन आप लोगों को फिर से बता देती हूँ। ये है हमारे पास कार्बोनिक एसिड, ये आप लोगों को मेडिकल स्टोर से मिलेगा। इसकी प्राइस क्या है ये भी बताती हूँ, लेकिन ये देखें ये लिक्विड नहीं है, ये इस जो चीज़ है इसके अंदर वो केमिकल जो है वो हार्ड है, ठीक है। इसको कैसे हमने जो है वो लिक्विड करना है और इसको किस तरह हमने कलर फिक्सर बनाना है, ये सारी डिटेल जो है वो आज मैं आप लोग के साथ वीडियो के अंदर सेंड करूँगी। तो आप लोगों ने वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना है। ये देख लें, ये है कार्बोनिक एसिड लिखा हुआ है यहाँ और ये केमिकल है, ठीक है। सारी डिटेल इस बोतल के ऊपर बनी हुई है। सार उन्होंने ये भी लिखा है कि आइए आप लोगों ने बच्चों की पहुँच से दूर रखना है, ये केमिकल है, ठीक है। उसके बाद देख लें एक्सपायरी डेट भी यहाँ मेंशन है और साथ में इसकी प्राइस भी मेंशन है, ठीक है। यानी कि एटी फाइव रुपीज़ की ये मुझे इतनी बॉटल जो है वो एटी फाइव रुपीज़ की मिली है। अगर आप बड़ी लेना चाहते हैं तो आप बड़ी भी ले सकते हैं, अगर आप छोटी इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप इस तरह की एक छोटी जो है वो ले सकते हैं और इसको यूज़ में ला सकते हैं, ठीक है। ये बात क्लियर हो गई। उसके बाद देखें अब इसको हमने किस तरह जो है वो लिक्विड करना है, ये सारी डिटेल बताऊंगी। ये देखें हमने पानी यहाँ गर्म किया है, तो पानी को हमने अब गर्म कर लिया, ठीक है। हमने क्या करना है, कार्बोनिक एसिड की जो बोतल है उसको इसके अंदर रख देना है, ठीक है। अब देखिए देखें यहाँ मैंने इसको रख दिया है। आपने इसको उल्टा सीधा नहीं करना बल्कि इसको सीधा ही रखना है, ठीक है। ये देखें यहाँ ये कुछ जो है वो हो चुका है, लिक्विड फॉर्म में आ चुका है और कुछ जो है वो अभी रहता है। तो मैं इसको यहाँ थोड़ी देर और रखूँगी, जैसे ही ये लिक्विड फॉर्म में हो जाएगा हम इसको पानी से निकाल लेंगे। तो ये देखिए ये सारा जो है वो लिक्विड हो चुका है, ठीक है। कार्बोनिक एसिड केमिकल जो है वो सारा लिक्विड हो चुका है। अब हमने उतार लिया। अब देखें अब आपने एक पैन ले लेना है, ऐसा पैन लेना है जो आपके मतलब यूज़ में ना हो, बस वैसे ही पड़ा हुआ हो, ठीक है। ये देखिए हम ये सारी बोतल जो है इस पैन के अंदर ट्रांसफ़र कर लेंगे, समझ आ गई। यहाँ हमने इसको डाल लिया सारे को। ये आपने ध्यान से डालना है, आपके हाथों पे ना लगे। अगर बाई चांस भी आपके हाथों पे लग जाता है जो केमिकल है, आपकी स्किन जो है वो डैमेज हो सकती है, ठीक है। अब ये हमने यहाँ डाल लिया है। आपने अपनी आंखों का भी ध्यान करना है, थोड़ा सा अपनी स्किन का भी ध्यान करना है। तो यहाँ हम इसके अंदर कलर ऐड करेंगे, ठीक है। ये मैंने इतना सा कलर इसके अंदर ऐड कर दिया। अगर आप इससे ज़्यादा कलर ऐड करना चाहें तो आप ज़्यादा भी कर सकते हैं, अगर कम करना चाहें तो आप कम भी कर सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी पे डिपेंड करता है कि आप किस तरह का कलर चाह रहे हैं, ठीक है। तो ये मैंने यहाँ इसको कलर को थोड़ा सा उसके अंदर मिक्स कर दिया सारा। अब यहाँ हम पानी ऐड करेंगे। पानी आपने तीन से चार चम्मच जो हैं वो ऐड करने हैं इसके अंदर पानी के। ये मैं अब पानी इसके अंदर ऐड करूँगी। ये तकरीबन मेरे पास तीन से चार चम्मच जो है वो पानी बन जाएगा। ये पानी ऐड हो गया। यहाँ हमने चूल्हे को ऑन कर दिया, ठीक है। अब यहाँ हम चूल्हे को आपने हल्की आंच के ऊपर इसको बनाना है, ठीक है। तो यहाँ हमने चूल्हे को ऑन कर दिया है।
तो इसको थोड़ा सा मिक्स करेंगे। तो ये देखें, ये अब उसके अंदर से भाप निकलना शुरू हो गई है। तो ऐसे इसको थोड़ा थोड़ा हिलाते जाएं ताकि जो कलर है वो अच्छे तरीके से इसके अंदर मिक्स हो जाए। तीन से चार मिनट मैंने इसको पकाया है। ये देखिए अब आपको पता चल रहा है कि ये पक चुका है, ठीक है। अब इसको उतार लें। जब ये ऐसे आपको पता चल जाए कि ये हो गया है तो आप इसको उतार लें। आपने अपने हाथों का ख्याल ज़रूर करना है। अब आप इसको डालना किसके अंदर, जिस बोतल के अंदर से आपने इसको निकाला है आपने इस उसी बोतल के अंदर इसको ट्रांसफ़र करना है। या फिर कांच की बोतल ले लें उसके अंदर कर लें, या फिर उसी बोतल के अंदर कर लें। यहाँ मैंने उसको छान के बोतल के अंदर डाल लिया है, ठीक है। ये देख लें जो पहले से बना हुआ था और ये जो है ये मैंने अब बनाया है, आप लोगों के सामने बनाया है। ये देखिए ये मेरे हाथ पे हल्का सा जो है वो वाइट हो चुका है यहाँ से, क्योंकि ये मेरे डायरेक्ट जो है वो मेरे हाथ पे थोड़ा सा लगा था। तो ये देख लें ऐसी स्किन हो जाती है। अगर आपकी बाई चांस स्किन ऐसी हो जाती है, आपकी स्किन पे लग जाता है, तो आप ठंडे पानी के अंदर स्किन के जिस हिस्से पे लगा उसको ठंडे पानी के अंदर थोड़ी देर रखेंगे तो ठीक हो जाएगा वो। तो यहाँ जो है वो मैं आप लोगों को इसका स्टेन भी दिखा देती हूँ कि कैसा है। तो ये देख लें, ये रेडिश जैसी मेहंदी का कलर होता है वैसा है। मैंने यहाँ से फ़ौरन इसको साफ़ कर देना है। ये देख लें, ये देख लें, आप कलर देख लें। आप कहते हैं कि कलर नहीं आता, ये मैंने आप लोगों के सामने बनाया और कलर भी देख लें अच्छा खासा आ चुका है। अब अगर आप इससे ज़्यादा डार्क करना चाहते हैं तो आप और ज़्यादा इसके अंदर जो है वो पाउडर डालेंगे तो ये और ज़्यादा डार्क हो जाएगा। तो यहाँ तक जो थी बातें मैंने आपको बता दी, उम्मीद है आप लोगों को समझ आ गई होगी। अगर फिर भी अगर कोई क्वेश्चन है, कुछ बात समझ नहीं आती तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आप लोगों को रिप्लाई कर दूँगी। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी और अच्छे से टॉपिक के साथ। अपना रखिएगा बहुत सारा ख्याल और मुझे भी अपनी दुआओं में याद। टेक केयर, खुदा हाफिज़, बाय बाय।